और अब सलाम उस नारी श्रक्ती को उस महिला को जिसने संभव को संभव कर दिखाया घाटी की इस महिला ने वो खर दिखाया जो दुनिया के बड़े-बड़े वैग्यानिक नहीं कर पाए सिर्फ बारहवी पास नासरा अख्तर ने जो इनोवेशन किया है उससे न सिर्फ पर्यावरन बचेगा बलकि जीवन की रक्षा भी होगी रिपोर्ट देखे नासरा अख्तर कुलगाम जम्मू तथा कश्मीर आप एक ग्रासरूट इनोवेटर हैं आपको पर्यावरन संद्रक्षन के मद्दे नजर एक्जेम्टरी ग्रासरूट इनोवेशन के लिए इस पुरसकार से नवाजा जा रहा है आपने पॉलिथीन को बायो डिग्रिडेबल में बदर देखे पॉलिथीन को राख में बदल सकता है यानि इस से पॉलिथीन बायो डिग्रिडेबल हो सकता है इस से किसी भी प्रकार के परेवरन प्रोडूशन के बिना पॉलिथीन को राख में बदला जा सकीगा मैंने पिछले 20 सालों से इस प्रोजेक्ट पर काम किया है तो इस प्रोजेक्ट को मैंने जो इस से मुतलका इधारे है जो इनोवेशन सेंटर से यहां के इन तक पहुँचा दिया तो तरह तरह के एनलिस्स कराए गए जिसकी बिनाफ पर मुझे कई अवार्ड मिले इस शोधिया नवाचार के लिए 2022 में पुर्वराश्ट्रपती रामनाथ कोविंद अंतराश्ट्रे महिला दिवस पर नासीरा को नारी शक्ती पुरसकार से सम्मानित कर चुके हैं इसके अलावा भी उन्हें कई अवार्ड मिल चुके हैं इसके अलाव और कई अवार्ड मिले ना सिरा कोई वैज्ञानिक नहीं है ना विज्ञान में कुछ शिक्षा प्राप्त है वो सिर्फ बारावी तक पढ़ी लिखी है वो उसी कुलगाम से आती हैं जिसे महिलाओं की सक्षर्टा के मामले में पिछडा जिला माना जाता है बाप जुदिस के उन्होंने जो किया वो एक मिसाल है देश और दुनिया के लिए खासकर आधी आबादी के लिए मुझे बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा लेकिन मैं अल्ला का शुक्रिया अदा कर रही हूं कि मेरी आवाज पूरी इंडिया तक पहुंची तो जो मेरी इनोवेशन है वो भी एक कामपनी तक पहुंची इनको भी अच्छे रिजल्ट मिल रहे है तो मैं अल्ल सवरण बचेगा बलकि जिंदगिया भी बचेंगी कैंसर ने नासिरा से उनके पती को चीन लिया वो सिंगल मदर है उनके सामने तमाम मुश्किले पेश आई संघर्षों का सामना करना पड़ा लेकिन वो रूकी नहीं और असंभव को संभव कर दिखाया इसलिए नारी शक् की नासिरा को टाइम्स नाव नवभारत की तरफ से सलाम ब्योरो रिपोट टाइम्स नाव नवभारत